नमस्कार, दृष्टि आई.ए.एस के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज के Today's GK की शुरुआत करते हैं कल के रिकैप से। पहला सवाल कल हमने आपसे पूछा था, सेंट्रल एक्साइज डे कब मनाया जाता है? उत्तर है 24 February. दूसरा सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा साल एक अधिवर्ष नहीं है? उत्तर है 2100। तीसरा सवाल, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को किस साल लॉन्च किया गया था? उत्तर है 2019। चौथा सवाल, हाल ही में इंटरनेशनल ज्यूडिशियल कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ किया गया? उत्तर है नई दिल्ली। पांचवा सवाल, ensemble methods in modelling and data assimilation यानी EMMDA पर 3 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? उत्तर है नोएडा। छठा सवाल, कुशोक बकुला रिम्पोछे हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? उत्तर है लद्दाख। सातवां सवाल, खबरों में रहा शब्द क्रास्पेडोट्रोपिस ग्रेटथुनबर्गे क्या है? उत्तर है लैंड स्नेल की एक प्रजाति। आठवां सवाल, खबरों में रहे महादेई और तारिणी क्या हैं? उत्तर है नौकायन पोत। नवां सवाल, रिक माचर ने हाल ही में किस देश के उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? उत्तर है दक्षिणी सूडान। और कल के सेशन का अंतिम सवाल था, हाल ही में किसने 34वें कांस ओपन शतरंज टूर्नामेंट का खिताब जीता है? उत्तर है डी गुकेश। कल हमने अभ्यास प्रश्न के तौर पर पूछा था, हाल ही में किसे सर्ब वुमेन एक्सेलेंस अवार्ड 2020 मिला है? Doctor Iti Samanta, doctor Manjula Anagani, doctor Ajita Chakraborty या फिर doctor Niti Kumar. SERB women excellence award 2020 doctor Niti Kumar को दिया गया है। उन्हें भारत के राष्ट्रपति द्वारा 28 February 2020 को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के मौके पर यह पुरस्कार दिया जाएगा। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की इस वर्ष की थीम है वुमेन इन साइंस। वह C S I R C D R I Lucknow में molecular parasitology and immunology division में बतौर वैज्ञानिक कार्यरत हैं। यह पुरस्कार 40 वर्ष से कम आयु की महिला वैज्ञानिक को दिया जाता है। इसमें महिला शोधकर्ताओं को भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड द्वारा 3 वर्षों के लिए 5 लाख प्रति वर्ष का अनुसंधान अनुदान दिया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option D doctor Niti Kumar. आज के सेशन का पहला सवाल, हाल ही में जानी मानी गणितज्ञ कैथरीन जॉनसन की मृत्यु हुई, इनका संबंध किससे था? स्पेस एक्स, नासा, इसरो या फिर यूरोपियन स्पेस एजेंसी।
गणितज्ञ कैथरीन जॉनसन का संबंध नासा से था। 101 वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हुई है। कैथरीन जॉनसन उन सैकड़ों अत्यधिक शिक्षित, अधिक सक्षम और अघोषित महिलाओं में शामिल हैं जो आधुनिक नारीवादी आंदोलन से पहले नासा में गणितज्ञ के रूप में कार्य कर चुकी हैं। नवंबर 2015 में तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने कैथरीन जॉनसन को उनके उल्लेखनीय कार्यों के लिए the Presidential Medal of Freedom to NASA प्रदान किया था। वर्ष 2017 में नासा ने उनके सम्मान में नासा के Langley Research Center Hampton, Virginia में एक भवन उन्हें समर्पित किया था, जिसका नाम the Katherine G Johnson Computational Research Facility रखा गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option B, NASA. Question number two, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ महासचिव द्वारा कॉल टू एक्शन जारी किया गया, यह किससे संबंधित है? आतंकवाद, ईरान संकट, मानव अधिकार या फिर सीरिया संकट। संयुक्त राष्ट्र महासचिव द्वारा कॉल टू एक्शन जारी किया गया, यह मानवाधिकारों से संबंधित है। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने जेनेवा में नवीनतम मानव अधिकार परिषद सत्र की शुरुआत में अपील की, जिसे परिषद के उच्च स्तरीय खंड के रूप में जाना जाता है। यूएन प्रमुख के अनुसार मानव अधिकारों पर हमला हो रहा है। मानवाधिकारों की रक्षा के लिए सात सूत्री योजना में स्थायी विकास, संकट की रोकथाम, लैंगिक समानता, डिजिटल युग के विकास और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और नागरिक समाज जैसे मुद्दों के साथ मानव अधिकारों को जोड़ना शामिल है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, मानवाधिकार। Question number three, Rate My Stay startup किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? मानव संसाधन विकास मंत्रालय, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय, department of professional studies KRIST या फिर department of professional studies Ashoka university. Department of professional studies KRIST बुधवार को अपना पहला startup project Rate My Stay launch करेगा। संस्था की एक विज्ञप्ति के अनुसार यह स्टार्टअप छात्रावासों और अन्य आवासों को चयन करने के तरीके को बदलकर एक जैसे विश्वविद्यालयों, कॉलेजों और छात्रों के सामने आने वाली बारहमासी समस्या का समाधान करेगा। सह संस्थापक अमित सरावगी के अनुसार रेट माई स्टे ने हॉस्टल और पेइंग गेस्ट छात्रों और कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में सुरक्षा, स्वास्थ्य और स्वच्छता जैसे विभिन्न मानकों और वाईफाई, पानी की आपूर्ति और पावर बैकअप जैसी सुविधाओं पर सर्वेक्षण किया है। हर शैक्षणिक संस्थान के आसपास सैकड़ों छात्रावास और अन्य आवास के साथ उपरोक्त मापदंडों को शारीरिक रूप से जांचना और सत्यापित करना लगभग असंभव हो जाता है। इसलिए प्रौद्योगिकी टीम इस मंच को विकसित कर रही है जहां रेटिंग गतिशील हो जाती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option C, department of professional studies CRIST. Question number four, North East Sustainable Development Goals Conclave 2020 किसके द्वारा आयोजित किया गया? नीति आयोग, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय या फिर पर्यटन मंत्रालय। पूर्वोत्तर क्षेत्र में सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की प्रक्रिया को गति देने और इनके समाधान तलाशने के मकसद से पूर्वोत्तर सतत विकास लक्ष्य सम्मेलन गुवाहाटी में शुरू हुआ है। सम्मेलन का आयोजन नीति आयोग द्वारा पूर्वोत्तर विकास परिषद, असम सरकार और टाटा ट्रस्ट के साथ मिलकर किया जा रहा है। यूएनडीपी और आरआईएस सम्मेलन में सहयोग कर रहे हैं। सम्मेलन का उद्घाटन नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अमिताभ कांत के संबोधन के साथ हुआ। आपको बता दें कि नीति आयोग के सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में पूर्वोत्तर के कई राज्य शीर्ष राज्यों की श्रेणी में हैं। यह क्षेत्र दक्षिण पूर्व एशिया के लिए भारत का प्रवेश द्वार है। यहाँ व्यापार और वाणिज्य की अपार संभावनाएं भी मौजूद हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option A, NITI Aayog. Question number five, छात्र विश्वकर्मा पुरस्कार 2019 के लिए प्रतियोगी परीक्षा की थीम क्या थी? बच्चों की मनोवैज्ञानिक शक्ति को कैसे बढ़ाएं, गांव की आय कैसे बढ़ाएं, समाज पर नैतिक शिक्षा का प्रभाव या फिर शहर में स्लम की समस्या को कैसे खत्म करें। केंद्रीय मानव संसाधन रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा नई दिल्ली में छात्र विश्वकर्मा पुरस्कार 2019 प्रदान किए गए। All India Council for Technical Education द्वारा यह प्रोग्राम आयोजित किया गया है। विभिन्न उपश्रेणियों में कुल 23 टीमों को छात्र विश्वकर्मा पुरस्कार प्राप्त हुए। AICTE वर्ष 2017 से विश्वकर्मा पुरस्कारों का आयोजन कर रहा है। वर्ष 2019 के विश्वकर्मा पुरस्कार की थीम गांव की आय कैसे बढ़ाएं थी। ये पुरस्कार अपने अप्रूव संस्थानों के हितधारकों के माध्यम से समाज के समग्र विकास के लिए इनोवेटिव मनोवृत्ति और वैज्ञानिक स्वभाव को बढ़ावा देने के लिए प्रदान किए जाते हैं। इस पुरस्कार का मकसद युवा व्यक्तियों, नेताओं और संस्थानों, संगठनों को अपने विशिष्ट क्षेत्रों में प्रदर्शन को बढ़ावा देने के लिए प्रेरित करना है, जिससे स्वयं एवं राष्ट्र के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया जा सके। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, गांव की आय कैसे बढ़ाएं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किस पहल के तहत National Mission for Clean Ganga यानी NMCG, State Programme Management Group Uttarakhand यानी SPMGUK एवं इंडोरमा चैरिटेबल ट्रस्ट यानी ICT के बीच एक त्रिपक्षीय मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किया गया? विवाद से विश्वास, हर काम देश के नाम, मेक इन इंडिया या फिर सबका साथ सबका विश्वास। गंगोत्री और बद्रीनाथ घाटों के विकास के लिए एनएमसीजी, उत्तराखंड सरकार और इंडोरामा ट्रस्ट के बीच त्रिपक्षीय समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। हर काम देश के नाम पहल के तहत कॉरपोरेट भी बड़े पैमाने पर गंगा कायाकल्प प्रयास में शामिल हुए हैं। इस मौके पर जल शक्ति मंत्री श्री शेखावत ने बताया कि वह प्रोजेक्ट सरकार की हर काम देश के नाम पहल के तहत किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि नमामि गंगे मिशन लगभग शत प्रतिशत पूरा होने वाला है, फिर भी यह मिशन कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है।
तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, हर काम देश के नाम। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में विश्व में पहली बार आईवीएफ यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन विधि से किस जानवर का जन्म हुआ? शेर, बाघ, चीता या फिर हाथी? विश्व में पहली बार आईवीएफ विधि से चीता का जन्म अमेरिका के कोलंबस चिड़ियाघर एवं मछली घर में हुआ। इस विधि से इज्जी नामक फीमेल चीता ने दो शावकों को जन्म दिया, जिसमें से एक मेल शावक तथा दूसरा फीमेल शावक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, चीता। Question number eight, national war memorial कहाँ है? कोलकाता, मुंबई, देहरादून या फिर नई दिल्ली? नेशनल वार मेमोरियल नई दिल्ली में स्थित है। आज यानी 25 फरवरी को नेशनल वार मेमोरियल का पहला वर्षगांठ मनाया जा रहा है। Chief of defence staff general Bipin Rawat ने नेशनल वार मेमोरियल पर आज श्रद्धांजलि अर्पित की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 फरवरी 2019 को इसे देश को समर्पित किया था। नेशनल वार मेमोरियल स्वतंत्रता के बाद विभिन्न युद्धों और आंतरिक सुरक्षा चुनौतियों के दौरान शहीद हुए सैनिकों को समर्पित है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, नई दिल्ली। नवा सवाल, कॉमनवेल्थ तीरंदाजी और शूटिंग चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी कौन करेगा? नई दिल्ली, चंडीगढ़, अहमदाबाद या फिर देहरादून? कॉमनवेल्थ तीरंदाजी और शूटिंग चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी चंडीगढ़ करेगा। वहीं कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 की मेजबानी बर्मिंघम करेगा। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 बर्मिंघम में 27 जुलाई से 7 अगस्त तक आयोजित किया जाएगा, जबकि कॉमनवेल्थ तीरंदाजी और शूटिंग चैंपियनशिप 2022 और कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 दोनों अलग अलग आयोजित किए जाएंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, चंडीगढ़। आज के सेशन का अंतिम सवाल, थल सेना भवन कहाँ बनाया जा रहा है? पुणे, देहरादून, नई दिल्ली या फिर जयपुर? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा दिल्ली छावनी में सेना के प्रस्तावित थल सेना भवन के निर्माण कार्य का शिलान्यास किया गया। इसका मकसद दिल्ली में फैले सेना के विभिन्न मुख्यालय को एक साथ एक ही छत के नीचे लाना है। चीफ ऑफ डिफेंस सर्विसेज की अध्यक्षता में नवनिर्मित सैन्य विभाग का कार्यालय यही रहेगा। थल सेना भवन का निर्माण गृह यानी green rating for integrated habitat assessment के मानदंडों को ध्यान में रखकर किया जाएगा। लगभग साढ़े सात लाख वर्ग मीटर के क्षेत्र में बनाए जा रहे इस भवन में कार्यालय, सुरक्षा कर्मियों के लिए आवास क्षेत्र और बुनियादी सुविधाएं होंगी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, नई दिल्ली। आज के सेशन का अभ्यास प्रश्न देख लें। प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा स्पाइस प्लस क्या है? जीवाणु, विषाणु, वेब फॉर्म या फिर बीमारी? इस प्रश्न का सही जवाब कमेंट बॉक्स में देना न भूलें। कल कुछ नए सवाल और इस प्रश्न के सही जवाब के साथ हम आपके साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।